मॉर्निंग। आज हम हमारे नए टेस्ट पेपर का सॉल्यूशन बनाते हैं। हमारा जो टेस्ट फॉर्म नंबर है वो है 024852। आज हम इस पेपर के पूरे के पूरे मैथ्स के 25 क्वेश्चंस का एनालाइज करते हैं। चलिए चलते हैं आज के पेपर के पहले क्वेश्चन पर। देखिए पहला क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है, find the coordinate of the point which divide the line joining two, two comma one and three comma five externally in the ratio two ratio three. हमें उस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात करने हैं जो टू कोमा वन और थ्री कोमा फाइव को बाह्य रूप से एक्सटर्नली क्या करता है, टू रेशो थ्री में डिवाइड करता है। तो अब देखिए अगर मैं दो पॉइंट्स लिखता हूं टू कोमा वन और सेकंड पॉइंट अगर मैं लिखता हूं थ्री कोमा फाइव, यहां कोई एक पॉइंट है बाहर जो इसको क्या कर रहा है, टू रेशो थ्री में डिवाइड कर रहा है। तो अगर हमें उस बिंदु के निर्देशांक चाहिए, एक्स की वैल्यू चाहिए, तो टू को थ्री से मल्टीप्लाई करा सिक्स, माइनस में थ्री को टू से मल्टीप्लाई करा माइनस सिक्स, अपॉन में क्या आएगा टू माइनस थ्री, तो एक्स की वैल्यू तो क्या आ जाएगी जीरो। अब जीरो वाले दो ही ऑप्शन है ए और बी, तो अब अपन वाई का मान हमें निकालना पड़ेगा। एक ऑप्शन होता तो डायरेक्ट वहीं से पता लग जाता। फिर टू को हमने मल्टीप्लाई करा फाइव से, फाइव टू जा टेन, थ्री को वन से मल्टीप्लाई करा थ्री, अपॉन में टू माइनस थ्री, तो क्या आएगा सेवन अपॉन माइनस वन, तो क्या आ जाएगा माइनस का सेवन। तो उस बिंदु के निर्देशांक क्या आ जाएंगे, कोऑर्डिनेट्स क्या आ जाएंगे जीरो कोमा माइनस सेवन। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। किसी भी लाइन को अगर इस पर दो पॉइंट है x one comma y one, x two comma y two, और इसको अगर कोई एक पॉइंट एम रेशो एन में बाह्य विभाजित करता है, एक्सटर्नली डिवाइड करता है, तो हम क्या लिखते हैं एम रेशो एन, अगर मैं इसको यहां लिख दूं ताकि हमें ध्यान रहे, तो हम क्या लिखेंगे एम एक्स टू माइनस में एन एक्स वन अपॉन में एम माइनस एन। ये हमारे पास एक्स निर्देशांक आ गया। वाई निर्देशांक के लिए हम यहां पर क्या करेंगे एम वाई टू माइनस में एन वाई वन अपॉन में एम माइनस एन, ये हमारे पास उस बिंदु के निर्देशांक आ जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 52। हमें कह रहे हैं the Qutub Minar cast a shadow 150 metre long at the same time when the capital manner Minar cast a shadow 120 meter long on the ground. If the height of capital Minar is 80 meter, then the height of Qutub Minar. हमारे पास एक कैपिटल मीनार है जिसकी छाया जमीन पर 120 मीटर लंबी है और उसकी हाइट कितनी है, 80 मीटर। तो उसी समय हमें कुतुब मीनार की छाया जो मिल रही है वो 150 मीटर लंबी है, तो हमें उसकी हाइट बतानी है कि क्या होगी। तो अब देखिए सेम टाइम पर दोनों के लिए जो एंगल ऑफ एलिवेशन होगा, उन्नयन कोण होगा, वो सेम होगा। तो यहाँ टेन थीटा का मान क्या 80 बाई 120, तो क्या 2 बाई 3 आएगा। टेन थीटा की वैल्यू अगर 2 बाई 3 आएगी तो अपन इसको क्या h बाई 150 के इक्वल रख सकते हैं। तो यहाँ से अगर अपन h की वैल्यू निकालें, क्योंकि टेन थीटा का मान हमारे पास 2 बाई 3 और ये क्या होगा h अपॉन 150, तो h की वैल्यू क्या आ जाएगी 150 इंटू टू अपॉन में 3, तो ये क्या आ जाएगा 15 टू टू हंड्रेड, तो क्या आ जाएगा हाइट 100 मीटर। हमारा आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 53 पर। एक गोले और एक लंबवर्तीय बेलन के आयतन और इनकी त्रिज्याएँ समान है, तो गोले का व्यास और बेलन की हाइट का रेशियो में बताना है कि क्या होगा। देखिए हमारे पास एक तो है स्फीयर और एक हमारे पास है राइट सर्कुलर सिलेंडर। इन दोनों के वॉल्यूम और रेडियस इक्वल है। मान लिया कि इनकी रेडियस जो है वो कैपिटल आर और इनके हमारे पास क्या है, वॉल्यूम भी समान है। तो हमें क्या करना है, गोले का डायमीटर और बेलन की हाइट, गोले का डायमीटर होगा टू are और सिलेंडर की हाइट क्या होगी एच, इनका रेशियो बताना है कि क्या होगा। स्फीयर का वॉल्यूम होता है four by three pi R cube, cylinder का वॉल्यूम होता है पाई आर स्क्वायर एच, ये हमारे पास होता है। तो यहाँ आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल, पाई से पाई कैंसिल। अब मुझे यहाँ से अगर मैं टू आर की वैल्यू निकालूं तो अगर मैं फोर बाई थ्री को two R into two by three लिख दूं, इक्वल अगर एच लिख दूं, तो क्या टू आर बराबर टू आर अपॉन एच बराबर क्या थ्री बाई टू आ जाएगा। तो टू आर अपॉन एच बराबर थ्री बाई टू, और हमें इसी का रेशियो चाहिए था, तो इसका रेशियो क्या आ जाएगा थ्री रेशियो टू। हमारा आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बस हमने दोनों के वॉल्यूम को सेम रखा और दोनों की रेडियस को सेम रख लिया, वहाँ से हम इनके डायमीटर और हाइट का रेशियो मिल गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 54। देखिए 54 बड़ा इजी सा क्वेश्चन है, हमें इसकी वैल्यू बतानी है कि क्या होगी। अब आप लोग अगर जानते हो ये जो 2 पर बार लगा हुआ है, पॉइंट से पहले बार लगा हुआ है, इसका मतलब क्या होता है माइनस का 2, लेकिन ये जो बाद में पॉइंट वाला नंबर है 2 पर बार पॉइंट सेवन फाइव, इसका मतलब क्या है, सॉरी पॉइंट जीरो लिख दिया यहां, अगर अपन देखें इसका मतलब क्या है हमारे पास, टू पर बार पॉइंट सेवन फाइव, इसका मतलब क्या है, माइनस का टू प्लस का zero point seven five. Three पर बार पॉइंट सेवन एट का मतलब क्या है, माइनस का थ्री प्लस का जीरो पॉइंट सेवन एट। जब पॉइंट से पहले बार लगा होता है तो वो पॉइंट से पहले वाली वैल्यू नेगेटिव होती है और बाद वाली वैल्यू पॉजिटिव होती है। इन दोनों को अगर मैं जोड़ूं तो क्या आएगा, माइनस का फाइव। इन दोनों को अगर ऐड करूं तो क्या आया, प्लस का वन पॉइंट फाइव थ्री। अब माइनस का फाइव और प्लस का वन और प्लस का जीरो पॉइंट फाइव थ्री लिख दूं तो माइनस का फाइव प्लस वन क्या बना, माइनस का four plus zero point five three. अब माइनस फोर की जगह फोर पर बार लिख देते हैं तो फोर पर बार और पॉइंट फाइव थ्री, ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। इस क्वेश्चन का आंसर क्या गया, ऑप्शन ए। अब देखो इसको कंफ्यूज करने के लिए यहाँ पॉइंट के बाद भी बार लगा रखा है। पॉइंट के बाद के बार का मतलब होता है कि पॉइंट फाइव थ्री जो दे रखा है उसका रिपीटेशन होगा five three five three five three ऐसे चलता रहेगा। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव पर। साइकिल सवार ए ने सुबह सेवन थर्टी पर अपनी साइकिल पर एट किलोमीटर पर आवर की स्पीड से यात्रा शुरू करी। तीस मिनट के बाद साइकिल सवार बी ने उसी स्थान से दस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से यात्रा शुरू करी। बी किस समय ए से आगे निकल जाएगा? हमें इसके आगे निकलने का टाइम बताना है या मिलने का टाइम बताना है। टाइम क्या होता है, relative distance upon relative speed. अब ए चल रहा है सुबह सेवन थर्टी पर, किस स्पीड से, एट किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। इसके तीस मिनट बाद, इसका मतलब बी चलेगा आठ बजे, किस स्पीड से, दस की स्पीड से। हमें बताना है कि ये किस समय मिल जाएंगे, तो हमें इनके मिलने का टाइम बताना है। तो मैं क्या करता हूं, यहां पर ए चला सेवन थर्टी पर, बी चला एट ओ क्लॉक, तो हम उसको क्या सबसे पहले ए को आधा घंटा चला दें। तो ए तीस मिनट के अंदर कितनी दूरी चलेगा, eight into one by two four kilometre. तो उसने डिस्टेंस कितनी ट्रेवल करी, फोर किलोमीटर। वो आठ बजे यहां किसी पॉइंट पर होगा, तो रिलेटिव डिस्टेंस तो क्या आ गई, फोर। दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं तो दोनों की स्पीड का क्या आ जाएगा हमारे पास, डिफरेंस। दोनों की स्पीड का डिफरेंस क्या होगा, टू। तो फोर बाय टू क्या आ जाएगा, टू आवर्स। ये टू आवर्स बाद मिल जाएंगे कितने बजे के बाद, एट बजे के बाद। तो एट ए एम में अगर मैं टू आवर्स ऐड कर दूं तो ये कितने बजे मिलेंगे, टेन ए एम पर। ये हमारे पास आ जाएगा। तो हमारा आंसर क्या आ गया, टेन ए एम, हमारा ऑप्शन बी। चलिए ये हमने पेपर के पांच क्वेश्चन करे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं फिफ्टी सिक्स नंबर पर।
एक दुकान, एक वस्तु 10% मुनाफे में बेची गई, यदि उसे 100 रुपए कम में खरीदी गई होती और 20 रुपए ज्यादा में बेची होती तो मुनाफा 20% होता। तो हमें क्या करना है, उसका क्रय मूल्य ज्ञात करना है। सबसे पहले हमने इसको 10% प्रॉफिट पर बेचा। 10% प्रॉफिट का मतलब one by ten, one by ten profit पर बेचा, इसका मतलब कॉस्ट प्राइस 10, प्रॉफिट 1 का, तो सेलिंग प्राइस कितना हुआ 11। अब इसको 100 रुपए कम में खरीदा और 20 रुपए ज्यादा में बेचा तो उसको प्रॉफिट हो रहा है यहां पर 20% का। 20% प्रॉफिट का मतलब वन बाय फाइव, तो इसका मतलब अब कॉस्ट प्राइस क्या हो जाएगा 5 और सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा 6। अब देखिए यहां हम अगर मान लें कि हमारा पहले कॉस्ट प्राइस टेन एक्स था और सेलिंग प्राइस इलेवन एक्स था, तो टेन एक्स की जगह, टेन एक्स की जगह हम यहां क्या लिख सकते हैं कि टेन एक्स माइनस हंड्रेड और इलेवन एक्स पर ट्वेंटी ऐड करा तो इलेवन एक्स प्लस ट्वेंटी, इसका रेशियो क्या आ गया five ratio six. Cross multiply कर देते, यहां से क्या आ जाएगा सिक्सटी एक्स माइनस में सिक्स हंड्रेड बराबर फिफ्टी फाइव एक्स प्लस क्या आ जाएगा हंड्रेड। तो अगर अपन इसको इधर ले आए तो फाइव एक्स बराबर क्या आ जाएगा सेवन हंड्रेड, तो एक्स की वैल्यू क्या आई वन फोर्टी। एक्स की वैल्यू अगर वन फोर्टी आई, हमारे पास कॉस्ट प्राइस बताना है, कॉस्ट प्राइस है टेन एक्स, तो वन फोर्टी को अगर टेन से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास कॉस्ट प्राइस कितना आ जाएगा फोर्टीन हंड्रेड। तो आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये हमारे पास इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा फिफ्टी सिक्स नंबर का। चलिए ये प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन था, चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर 57 हमें क्या करें, ओ एक वृत्त का केंद्र है, ओपी हमें 5 सेंटीमीटर दे रखी है, ओटी 4 दे रखी है और ए बी 8 है, तो भुजा पीटी वृत्त की स्पर्श रेखा है, तो हमें पीबी की लेंथ बतानी है कि क्या होगी। चलिए देखिए ध्यान देना, अगर मैं इस लाइन को आगे एक्सटेंड कर दूं, इस लाइन को अगर मैं आगे एक्सटेंड कर दूं, इस पॉइंट को अगर हम सी कंसीडर कर लें और इस पॉइंट को अगर हम डी कंसीडर कर लें, तो क्या हम इतना कह सकते हैं पीसी इंटू पीडी बराबर PA into PB, PC into PD बराबर पीए इंटू पीबी। अब हमें पता है पीओ की लेंथ 5 है, ये सेंटर है, हम लोगों के पास ये 4 है तो ये 4 हुई, ये 1 हुई और ये भी 4 हुई, तो पीसी की वैल्यू 1, पीडी की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी 1 प्लस फोर प्लस फोर, तो क्या आ जाएगी 9, इक्वल आ जाएगा पीए हम लोगों को दे रखा है क्या, ए बी हम लोगों को 8 दे रखी है, पीए को अगर अपन एक्स मान लें तो क्या x into x plus eight लिख सकते हैं। अब 1 इंटू नाइन बराबर x into x plus eight है, तो यहां से अगर हम कंपेयर करें तो क्या x की वैल्यू 1 ही आ रही है क्या? देखो 1 रख रहे हैं तो बड़े आराम से इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं, तो x की जगह अगर हमने 1 रख दिया, इसका मतलब हमें पीबी की लेंथ चाहिए तो वो x प्लस एट है, तो वन प्लस एट क्या आ जाएगी? नाइन। तो पीबी की लेंथ हमारे पास क्या आ जाएगी? नाइन सेंटीमीटर। हमारा आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। ये हमारे इस क्वेश्चन का आंसर आया। हम चाहते तो इसको पीटी की मदद से भी कर सकते थे। सबसे पहले हमें पीटी की लेंथ निकालनी पड़ती, उसके बाद हम यहाँ से पीबी की लेंथ निकालते। पीटी की लेंथ निकालने के लिए हम लिखते हैं कि पीटी स्क्वायर बराबर पीए इंटू पीबी या पीटी स्क्वायर बराबर पीसी इंटू पीटी। ये हमारे पास सर्किल का अच्छा सा क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 58 हमें कह रहे हैं किसी ऑफिस में कुल कर्मचारियों के 80% मेल हैं, इनमें से 20% मैट्रिक और शेष जो है वो ग्रेजुएट है। महिलाओं में से 25% मैट्रिक और शेष ग्रेजुएट है। यदि ऑफिस में टोटल 600 महिलाएं कर्मचारी हैं तो ऑफिस में हमें बताना है कि टोटल कितने ग्रेजुएट्स हैं। अब देखिए हम लोगों को इतनी बात पता है कि मेल कितने हैं, 80%। तो मेल अगर 80% है तो फीमेल कितनी होंगी, 20%। और फीमेल की वैल्यू हमें क्या दे रखी है, 600। 20% की वैल्यू अगर हमारे पास 600 तो 80% की वैल्यू इसकी 4 गुना, तो क्या आ जाएगा 2400। टोटल 2400 मेल थी, इनमें से 20% जो है वो मैट्रिक्स है। 20% मैट्रिक्स है तो 2400 का अगर अपन 20% निकालें तो क्या आ जाएगा 480। 480 अगर मैट्रिक्स हैं तो बचे हुए ग्रेजुएट होंगे। तो 2400 में से अगर 480 अगर मैं घटा दूं तो क्या आ जाएगा 1920 जो है वो ग्रेजुएट आ जाएंगे। फिर नेक्स्ट हम लोगों को दे रखा है फीमेल में से 25% मैट्रिक्स है, तो यहाँ से 600 का 25% निकाला 150, तो ग्रेजुएट हमारे पास फीमेल कितनी आ जाएंगी 450। ग्रेजुएट मेल है 1920, ग्रेजुएट फीमेल है 450, इनका अगर अपन टोटल निकाल लें तो क्या आ जाएगा 2370। तो ऑफिस में हमें बताना है कि कितने ग्रेजुएट हैं, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये हम लोगों ने क्वेश्चन करा 58 नंबर, ये हमारे पास परसेंटेज का क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के सॉल्यूशन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 59। 59 हमें कह रहे हैं 7 की पावर 33 की पावर 22 की पावर 11, इसमें अगर 8 का भाग दे तो रिमाइंडर क्या बचता है? 7 की पावर 7 की पावर 33 की पावर 22 की पावर 11, इसमें 8 से डिवाइड करना और हमें बताना है कि क्या बचेगा। अगर मैं कहूं कि 33 की कोई भी पावर हो, 33 की कोई भी पावर हो, चाहे पावर 1 हो चाहे 2 हो चाहे 3 हो, हमेशा उसकी वैल्यू क्या ओड नंबर होगी क्या?
थर्टी थ्री की कोई भी पावर हो, क्योंकि थ्री की पावर वन की वैल्यू थ्री, थ्री की पावर टू की वैल्यू नाइन, थ्री की पावर थ्री की वैल्यू ट्वेंटी सेवन, थ्री की पावर फोर की वैल्यू हमारे पास एट्टी वन और थ्री की पावर फाइव की वैल्यू टू फोर्टी थ्री। तो सब तो ये देखो हमारे पास क्या आ रहा है, ओड नंबर आ रहा है, सारे ओड नंबर आ रहे हैं। इसका मतलब मैं यहाँ पर कह सकता हूँ कि जब मैंने सेवन को एट से डिवाइड करा तो ये क्या माइनस वन की पावर थर्टी थ्री की पावर ओड आएगी हमारे पास। अब थर्ट सेवेंटी सॉरी सेवन की पावर में मैंने एट का भाग करा तो माइनस वन की पावर डायरेक्ट क्या मैं ओड लिख सकता हूँ। अब माइनस वन की पावर अगर ओड होगा तो मेरे पास क्या आएगा, माइनस वन। अब फाइनल रिमाइंडर हम कभी भी माइनस वन नहीं लिखते, तो माइनस वन को जब एट से डिवाइड करेंगे तो हमारा एक्चुअली रिमाइंडर क्या बचेगा, सेवन। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, नन ऑफ दीज. अब माइनस वन देखकर कई बार हमारा मन होता है कि हम माइनस वन लिख दें, लेकिन माइनस वन का यूज हम सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन करते वक्त करते हैं। माइनस वन का यूज हम लोग हमारे आंसर निकालने के लिए नहीं करते। चलिए ये हम लोगों ने करा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन। और सेवन के लिए मैंने माइनस वन कैसे लिखा, सेवन को एट माइनस वन की पावर ओड अपॉन में एट लिखा, तो एट में तो पूरा पूरा डिवाइड चला जाएगा, तो क्या बचेगा, माइनस वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी पर। Tan twenty two and half degree plus cot twenty two and half degree की वैल्यू बतानी है कि क्या होगी। तो देखिए अगर इसे लिखें tan twenty two point five degree plus one upon tan twenty two degree point twenty two point five, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, tan square theta plus one upon में tan theta, tan square theta plus one upon में टेन थीटा, ये ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव डिग्री है। अब आप सब लोग जानते हैं अगर मैं इसको ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई कर दूं और इस टू को अगर अंदर कंसीडर कर लूं तो हमें पता है टू टेन थीटा अपॉन में tan square theta plus one किसकी वैल्यू होती है, साइन टू थीटा की। तो ये क्या two upon sine forty five degree बन जाएगा। साइन फोर्टी फाइव डिग्री की value one upon root two, तो ये रूट टू ऊपर आ जाएगा, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, टू रूट टू। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्सटी का आंसर आया ऑप्शन नंबर ए। या आप इसको टेन की टर्म में नहीं रखना चाहते तो आप इसको ऐसा भी लिख सकते हो, sine theta twenty two and half degree के लिए एक बार मैं थीटा लिख देता हूं, sine theta upon cos theta plus cos theta upon sine theta. तो यहां से इसका एलसीएम क्या आ जाएगा, sine theta cos theta.
ऊपर हमारे पास बन जाएगा sine square theta plus cos square theta. अब sine square theta plus cos square theta one होता है, one upon sine theta cos theta. ऊपर नीचे अगर अपन टू से मल्टीप्लाई कर दें तो two sine theta cos theta हमारे पास क्या होता है, साइन टू थीटा। और थीटा अगर ट्वेंटी टू एंड हाफ डिग्री तो टू थीटा की वैल्यू साइन 45 डिग्री। सेम हमें वही रिजल्ट मिल गया जो हमने टेन की टर्म में रखकर लिखा। अब कई बार कुछ लोगों को अगर ये टर्म याद नहीं होती तो हम इसकी मदद से भी कर सकते हैं। साइन कोस के फॉर्मूले जनरली सब लोग बड़े अच्छे से याद रखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 61। आज के पेपर के हमने 10 क्वेश्चन कर लिए। एक वस्तु को 20% प्रॉफिट पर बेचा गया, यदि क्रय मूल्य को 50 रुपए बढ़ा दें और विक्रय मूल्य को 30 रुपए बढ़ा दें तो लाभ तीन से एक बटा तीन परसेंट से कम हो जाता है। तो हमें क्रय मूल्य बताना है कि क्या होगा। प्रॉफिट एंड लॉस का सेम एक ऐसा क्वेश्चन हमने आज पहले भी करा। अब इनिशियली हम इसको 20% प्रॉफिट पर बेच रहे हैं तो ये वन बाय फाइव, तो कॉस्ट प्राइस अगर 5 है, 1 का प्रॉफिट हुआ तो सेलिंग प्राइस क्या आ जाएगा 6। बाद में हम कह रहे हैं क्रय मूल्य को 50 रुपए बढ़ा रहे हैं, 50 रुपीज इंक्रीज कर दिया। सेलिंग प्राइस को हम लोगों ने 30 रुपीज बढ़ा दिया, तो प्रॉफिट है तीन से एक बटा तीन परसेंट कम हो गया। इसका मतलब 20 में से तीन से एक बटा तीन घटाया तो 16 से ही दो बटा तीन, इसकी वैल्यू वन बाई सिक्स। इसका मतलब कॉस्ट प्राइस 6 और सेलिंग प्राइस 7। तो मैं कॉस्ट प्राइस फाइव एक्स मान लेता हूँ, सेलिंग प्राइस सिक्स एक्स कंसीडर कर लेता हूँ। तो फाइव एक्स प्लस फिफ्टी अपॉन में सिक्स एक्स प्लस थर्टी, इसका रेशियो क्या आ जाएगा six ratio seven. Cross multiply करा thirty six x plus one eighty बराबर thirty five x plus three fifty, तो एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी 170। और एक्स की वैल्यू 170 हमें तो कॉस्ट प्राइस चाहिए, तो कॉस्ट प्राइस हमारे पास क्या फाइव एक्स है, तो 170 का 5 टाइम्स करेंगे तो क्या आ जाएगा 850। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ये हमें इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 62। हमें कह रहा है fresh cherry contain 99% water. Suppose you have 1 KG of fresh cherry, after a few hours of the sun some water evaporates and the percentage of the water in the cherry become 98%, then new weight of cherries. हम लोगों को पता है कि हमारे पास फ्रूट की बात हो रही है, तो फ्रूट में क्या होता है पल्प और वाटर। किसी भी फ्रूट को सुखाया जाता है तो उसमें से पानी सूखता है, फिक्स क्या रहता है पल्प। तो हम हमारा फॉर्मूला जो हमें पता है ओल्ड सॉल्यूशन इनटू पल्प का ओल्ड परसेंटेज बराबर न्यू सॉल्यूशन इनटू के अंदर पल्प का न्यू परसेंटेज। अगर अपन इस चीज का यूज करें तो देखो पुराना सॉल्यूशन हमारे पास कितने केजी का है, 1 केजी का। इसमें पल्प का ओल्ड परसेंटेज, अगर ताजा चेरी में 99% पानी है तो पल्प कितना होगा, 1%। नया सॉल्यूशन हमें बताना है, मान लिया एक्स, इसमें अगर पानी 98% तो पल्प कितना हो जाएगा, 2%। परसेंटेज से परसेंटेज गया तो एक्स की वैल्यू क्या, 1/2, और 1/2 के जी का मतलब 500 ग्राम। तो हमारा आंसर क्या जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। इस क्वेश्चन का आंसर हमें क्या मिल गया, ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 63, हमें कह रहे हैं वृत्त की जीवा पी क्यू और पी एस इन दोनों की लेंथ 6 सेंटीमीटर है, वृत्त की त्रिज्या 5 सेंटीमीटर है, तो हमें जीवा क्यू एस की लंबाई बतानी है कि क्या होगी। हमें इस क्यू एस की लेंथ फाइंड करनी है कि क्या होगी। चलिए कोशिश करते हैं। अब देखिए अगर मैं ओ को एस से मिलाऊं तो ये भी क्या 5 रहेगी, ओ को पी से मिलाऊं तो क्या ये भी 5 रहेगी। तो क्या मैं एक ऐसा डायग्राम बना सकता हूं जिसमें मैं कह पाऊंगा कि मेरे पास P Q O, इसमें ये 5 है, ये 5 है और ये 6 है। मुझे ट्रायंगल की 3 साइड्स पता है, मुझे लेंथ बतानी है क्यू एस की, मुझे लेंथ बतानी है क्यू एस की। तो अगर मैं क्यू और एस को मिला दूं और क्यू एस का और पी ओ का इंटरसेक्शन पॉइंट अगर एम ले लूं, तो मैं क्या ऐसा कह सकता हूं कि अगर हम क्यू एम फाइंड कर लें तो क्यू एस क्या क्यू एम का डबल होगा। क्यू एस जो होगा वो क्यू एम का डबल होगा, क्योंकि हमने ऐसा पढ़ा है कि वृत्त की जो रेडियस है या वृत्त की जीवा पर डाला गया लंब, उस जीवा को दो बराबर भागों में बांटते हैं। The perpendicular drawn on the chord equally divide the chord in two lengths. तो देखिए ध्यान देना, अगर हम पी एम फाइंड कर ले, क्यू एम फाइंड कर ले सॉरी, तो क्या क्यू एस क्यू एम की डबल होगी। अब मुझे यहां पर ये एक एल्टीट्यूड बन रहा है क्यू एम, इसकी लेंथ चाहिए। अब आपको पता है ट्रायंगल का एरिया क्या one by two base into height होता है। तो अगर मैं O से इस पर एल्टीट्यूड ड्रॉ कर दूं तो ये इसको इक्वल दो पार्ट्स में डिवाइड करेगा, 3 3, ये 3 है, ये 5 है, तो ये कितना होगा 4। अगर मैं इस पॉइंट को नाम दे दूं A, तो क्या मैं ट्रायंगल का area one by two P Q into O A equal to one by two P O into में क्यू एम ऐसा लिख सकता हूं। दोनों ही ट्रायंगल के एरिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। एरिया होता है one by two base into height, तो 2 से 2 कट जाएगा। अब मेरे को क्यू एम फाइंड करना है, तो क्यू एम को हम क्या P Q into O A upon में पी ओ कह सकते हैं। अब पी क्यू की लेंथ हमारे पास क्या है 6, ओ ए की लेंथ हमारे पास क्या है 4 और पी ओ की लेंथ हमारे पास कितनी है 5, तो 24 बाय 5 या 4.8, ये हमारे पास 4.8 आई। अब मुझे यहां पर 4.8 पता है क्यू एम का मान, तो क्यू एस की वैल्यू क्यू एम की डबल थी, तो 4.8 का डबल कर दूं तो क्या जाएगा 9.6 सेंटीमीटर। ये हमारे पास क्या जाएगा 9.6 सेंटीमीटर। ये हमने क्यू एस की लेंथ निकाल ली, तो इसका आंसर आ जाएगा 9.6। अब इस क्वेश्चन के डायग्राम के साथ जो ऑप्शन है वो नेक्स्ट पेज पर है, तो अपन चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। आंसर 9.6 है, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। हमें इसका आंसर क्या मिल जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये हमारे पास आ जाएगा। अगर हम ट्रायंगल की तीनों साइड निकाल रहे हैं, अगर हम ट्रायंगल की ये तीनों साइड निकाल रहे हैं, इसको भी 5 लिख रहे हैं, तो हम इसको क्या कर सकते हैं, ट्रायंगल के जो हीरोन्स फॉर्मूला एरिया का उसकी मदद से भी कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। आज के पेपर के अभी हमने 13 क्वेश्चन करे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया 64 नंबर। 64 नंबर क्वेश्चन हमारे पास डीआई का है। हमें कह रहा है प्रश्न संख्या 64 से 66 ग्राफ का अध्ययन कीजिए और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यह हमें दिखा रहा है distribution of the things in man body, मानव शरीर में पदार्थों का वितरण। नेक्स्ट हमें दिखा रहा है distribution of protein in man body, मानव शरीर में प्रोटीन का वितरण। ये 16% प्रोटीन जो है इसको अगले नेक्स्ट पार्ट में अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है। The weight of skin is how much percent of total weight of body. हमें बताना है त्वचा शरीर के संपूर्ण वजन का कितना परसेंट है। टोटल वेट अगर अपन 100% एज्यूम करें, टोटल वेट अगर अपन 100% ले रहे हैं या 100 ले रहे हैं, तो उसमें से हमें बताना है त्वचा। त्वचा की अगर बात करें तो ये 1/10 है किसका, प्रोटीन का। तो 16% का अगर अपन 1/10 निकालें तो क्या आ जाएगा 1.6%। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा 1.6। तो त्वचा जो है शरीर के टोटल वेट का कितना परसेंट है, 1.6%। ये हमारा आंसर आया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं 65 नंबर पर, वो भी इसी डीआई का होना चाहिए, बिल्कुल इसी डीआई का है। हमें बताना है what part of the protein in body is not made of muscles, bone and skins. शरीर के प्रोटीन का कौन सा भाग मांसपेशियों, हड्डियों और त्वचा तीनों में से किसी का नहीं बना है। देखिए मांसपेशियां ये रही, त्वचा हमारे पास ये रही और बोन्स ये रही, इन तीनों के अलावा जो बचा हुआ है हार्मोनल, एंजाइम, शरीर प्रतिरोधक और अन्य प्रोटीन, इसकी हमें वैल्यू बतानी। अब हमें फ्रैक्शन का टोटल पता है 1 होता है, तो 1 में से तीनों पार्ट्स मसल्स, स्किन और बोन्स, इनको अपन लेस करते हैं तो एलसीएम हमारे पास क्या 30 आ जाएगा। तो 30 माइनस क्या आ जाएगा 10 प्लस 3 प्लस 5, तो क्या आ जाएगा 30 माइनस 18 अपॉन 30, तो क्या जाएगा ट्वेल्व बाय थर्टी या टू बाय फाइव। तो हमें पता लग गया कि प्रोटीन का दो बटा पांच भाग जो है वो इन तीनों से नहीं बना है, इन तीनों में से किसी से नहीं बना है। तो आंसर क्या जाएगा ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, 66 नंबर। मांसपेशियों में प्रोटीन का वितरण में हड्डियों में प्रोटीन के वितरण का अनुपात बताना है कि क्या होगा। मांसपेशियों में जो प्रोटीन है और हड्डियों में जो प्रोटीन है उसके वितरण का हमें रेशियो बताना है कि क्या होगा। मसल्स में मांसपेशियों में वन बाय थ्री, बोन्स के अंदर वन बाय सिक्स। तो इनका अगर अपन रेशियो निकालें, दोनों को अगर सिक्स से मल्टीप्लाई कर दें तो क्या आ जाएगा टू रेशियो वन। तो मसल्स के अंदर और बोन्स के अंदर जो प्रोटीन है उसका रेशियो क्या है टू रेशियो वन। ये हमारे पास 66 नंबर हुआ और इस डीआई के तीन ही क्वेश्चन थे। तो अपन चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमें कह रहे हैं क्लास में विद्यार्थियों का औसत भार 43 किलोग्राम है। क्लास में चार नए स्टूडेंट ने प्रवेश लिया जिनका वेट हमें दे रखा है। कक्षा के विद्यार्थियों का अब औसत भार 42.5 केजी है। तो स्टार्टिंग में क्लास में विद्यार्थियों की संख्या बतानी है कि क्या है। देखिए इनिशियली जो एवरेज था वो हमें कितना दे रखा है 43 केजी। फोर न्यू स्टूडेंट्स आए, इनका भी अपन एवरेज निकाल लेते हैं और पूरी क्लास का एवरेज हमें क्या दे रखा है 42.5 केजी। तब अपन इसमें एलिगेशन लगा के रेशियो निकाल लेंगे। फोर नए स्टूडेंट्स का वेट हम लोगों को दे रखा है 42 केजी, 36.5 केजी, 39 केजी और 42.5 केजी। तो अगर अपन इनका टोटल निकालें तो मेरे पास क्या जाएगा छः चार दस बीस, चार आठ दस सोलह एक सौ साठ, तो एक सौ साठ बटा चार एवरेज क्या जाएगा 40 केजी। इनका एवरेज 40, स्टार्टिंग वालों का 43 और पूरी क्लास का हो गया 42.5। तो यहाँ डिफरेंस कितना 2.5, यहाँ डिफरेंस कितना 0.5। तो 2.5 और 0.5 का रेशियो निकाले, पॉइंट से पॉइंट गया, पांच से काटा, फाइव रेशियो वन। एक की वैल्यू कितने स्टूडेंट्स है फोर स्टूडेंट्स। एक की वैल्यू अगर फोर स्टूडेंट्स है तो फाइव की वैल्यू क्या हो जाएगी फोर इंटू फाइव ट्वेंटी स्टूडेंट्स। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये हमारा आंसर आ गया। और हम चाहें तो इसमें मैन्युअली डिफरेंस निकाल निकाल कर कि कितना ओवरऑल कम हुआ या ज़्यादा हुआ और टोटल कम हो रहा है पॉइंट फाइव, उसमें भी डिवाइड करके आंसर निकाल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Question number 68, x cube plus one upon x cube अगर जीरो है तो हमें इस टर्म की वैल्यू बतानी है कि किसके इक्वल है। देखिए x cube plus one upon x cube equal to अगर जीरो, अगर मैं इसका एलसीएम ले लूं तो x की power six plus one upon x cube बराबर जीरो, एक्स क्यूब को जीरो से मल्टीप्लाई कर दिया तो x की पावर सिक्स प्लस वन बराबर जीरो, तो x की पावर सिक्स की वैल्यू माइनस वन, x की पावर सिक्स की वैल्यू माइनस वन। हमें फाइंड करना है x की power one zero two six plus x की power nine seven two plus two. तो अगर इसको x की पावर सिक्स की टर्म में लिखें तो सिक्स की टर्म में लिखें, इसमें सिक्स का डिवाइड करा वन, फोर्टी टू फिर चला जाएगा सेवन बार, ये चला गया वन बार। नेक्स्ट अगर x की पावर सिक्स में लिखें तो हमारे पास क्या जाएगा वन थर्टी सेवन बच गया सिक्स टू बार प्लस टू। अब x की पावर सिक्स माइनस वन है तो x की पावर सिक्स की पावर अगर इवन होगी तो वन आएगा और x की पावर सिक्स की पावर ओड होगी तो माइनस वन आएगा। तो ओड है तो minus one plus one plus two, तो वन से वन माइनस वन कट जाएगा तो क्या बचेगा टू। तो हमारा आंसर क्या जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये हमारे पास सिक्सटी एट नंबर का आंसर आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारे पास एल्जेब्रा का बड़ा इजी सा क्वेश्चन था और कई लोग तो डायरेक्ट याद भी रखते हैं, जैसा कि मैं क्लास में भी बोलता हूं कि x cube plus one upon x cube अगर जीरो है तो एक्स की पावर सिक्स की वैल्यू क्या होती है माइनस वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो नेक्स्ट सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, हमें इसकी वैल्यू बतानी है कि क्या होगी। चलिए कोशिश करते हैं। अब देखो इसमें हमें ये बाद वाली जो टर्म है ये डिवाइड में ज्यादा चल रही है तो इसको यहाँ लास्ट से स्टार्ट करेंगे, पहले वाली टर्म को ऊपर से। तो अगर मैं चार से एक बटा सात को अगर लिखूं तो क्या मैं ट्वेंटी नाइन बाय सेवन लिख सकता हूं माइनस के अंदर। दो से एक बटा चार को अगर लिखूं तो क्या नाइन बाय फोर डिवाइड के अंदर। तीन से एक बटा दो तो इसको क्या मैं सात बटा दो लिख सकता हूं, और सा-, एक से एक बटा सात को क्या एट बाय सेवन लिख सकते हैं डिवाइड के अंदर। यहां अगर अपन बात करें five minus one by five, इसको हम क्या ट्वेंटी फोर बाय फाइव लिखेंगे, तो ये फाइव ऊपर चला जाएगा और ट्वेंटी फोर नीचे रह जाएगा। अब two plus five by twenty four इसको सोल्व करेंगे तो forty eight plus five fifty three by twenty four, fifty three यहाँ रह जाएगा और ट्वेंटी फोर ऊपर चला जाएगा। टू को फिफ्टी थ्री से मल्टीप्लाई करा तो one zero six plus twenty four क्या आया वन थर्टी, और फिफ्टी थ्री कहाँ चला गया ऊपर। तो मैं नेक्स्ट वाली टर्म क्या डिवाइड में फिफ्टी थ्री बाई वन थर्टी लिख सकता हूं। चलिए अब इस वाली टर्म में ऊपर अगर अपन एलसीएम ले तो क्या ट्वेंटी एट आ जाएगा। ये फोर से मल्टीप्लाई करूंगा तो एक सौ सोलह, इसको अगर सेवन से मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या आ जाएगा सात नहीं तिरसठ। बटा में भी अगर एलसीएम ट्वेंटी एट ही ले ले, वैसे तो फोर्टीन आ रहा है पर ट्वेंटी एट से ट्वेंटी एट कट करने के लिए अगर ट्वेंटी एट ही ले लें तो क्या आ जाएगा fourteen into seven ninety eight, twenty eight four eight into thirty two.
इंटू में क्या 130 बाई फिफ्टी थ्री लिख सकते हैं। 28 से 28 कैंसिल, 116 में से अगर 63 घटा दूं तो क्या बचा 53, अपॉन में क्या है 130, इंटू में 130 अपॉन 53, 150, 130 से 130 गया, 53 से 53 गया, तो आंसर क्या गया ए, ऑप्शन क्या आ जाएगा सी। ये हमारे पास है। सेकंड वाला पोर्शन किसी को अगर ऐसे सोल्व करने में दिक्कत आए तो मैनुअली एक एक स्टेप लिखकर सोल्व करना, पर एग्जाम में हमारे पास टाइम नहीं होता है, इसलिए मैंने इसको डायरेक्ट यहीं आपके सामने सोल्व कर दिया। आप चाहें तो एक एक स्टेप लिखकर सोल्व कर सकते हैं, आंसर यही आएगा। बस स्टार्टिंग होती है डिवाइड वाली टर्म से, लास्ट में जो डिवाइड है उससे हम इसको स्टार्ट करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, 70 नंबर पर। Cot square theta plus tan square theta minus one upon two cot square theta plus tan square theta, हमें इसकी वैल्यू बतानी है कि क्या होगी। अब देखो ये हमारे पास ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन को अगर मैं सोल्व करने के लिए साइन कोस में बदलूं, तो अगर मैं इस क्वेश्चन को करने के लिए साइन कोस के अंदर बदलूं तो देखो क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं, कोस स्क्वायर थीटा अपॉन में sine square theta plus tan square theta को अगर मैं लिख दूं sine square theta upon cos square theta minus में वन अपॉन में, अगर मैं two plus cot square theta plus tan square theta, इसको अगर मैं one plus cot square theta plus one plus tan square theta लिखता हूं तो one plus cot square theta हमारे पास क्या बन जाएगा कोसेक स्क्वायर थीटा, और one plus tan square theta क्या बनेगा सेक स्क्वायर थीटा। अब कोसेक स्क्वायर थीटा हमें पता है कि हमारे पास क्या होता है one upon sine square theta और sec square theta one upon cos square theta. तो अब अगर अपन ऊपर वाली टर्म में एलसीएम ले लें तो क्या कोस की power four theta plus sine की पावर फोर थीटा माइनस में sine square theta cos square theta upon में इसका जो एलसीएम आएगा sine square theta cos square theta बटा वाले एलसीएम से कट जाएगा, अपॉन में आएगा sine square theta plus cos square theta. अब इसकी वैल्यू वन होती है, लेकिन ऊपर वाली टर्म को अगर मैं sine square theta plus cos square theta जो वन होता है उससे अगर मल्टीप्लाई कर दूं, अपॉन में तो वन बनाई, ऊपर वाली टर्म को अगर मैं इससे मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे पास ये एक छोटा सा फॉर्मूला बन गया कि a plus b into a square plus b square minus a b. तो ये क्या a cube plus b cube का फॉर्मूला होता है। तो साइन स्क्वायर थीटा का क्यूब साइन की power six theta, cos square theta का क्यूब कोस की पावर सिक्स थीटा। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। आज के पेपर के अभी तक हम लोगों ने 20 क्वेश्चंस कर लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं 2071 पर।
एक दुकानदार तीन वस्तुएं एक्स वाई जेड को बेचता है जिनमें उसे क्रमशः चौबीस परसेंट, तेरह परसेंट और आठ परसेंट का लॉस होता है। यदि एक्स और वाई का टोटल लॉस उन्नीस सही दो बटा सात परसेंट है और वाई और जेड का टोटल लॉस दस सही सात बटा नौ परसेंट है, तो तीनों वस्तुओं पर टोटल लॉस उसे कितना हुआ? ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चन है। एक्स वाई जेड तीन आर्टिकल्स हैं, इनका लॉस हमें दे रखा है twenty four percent, thirteen percent और एट परसेंट। एक्स और वाई का कंबाइंड जो लॉस है वो हमें दे रखा है उन्नीस सही दो बटा सात परसेंट। तो उन्नीस सही दो बटा सात को अगर अपन सोल्व करें तो नाइनटीन को अगर अपन सेवन से मल्टीप्लाई कर दें तो एक सौ मेरे पास क्या आ जाएगा, एक सौ चालीस में से गए सात, one thirty three plus two, one thirty five by seven percent. और वाई और जेड का जो कंबाइंड लॉस है वो है दस सही सात बटा नौ, तो ये क्या आ जाएगा ninety seven by nine percent. अब सबसे पहले पहली दो वैल्यू में हमें अगर एलिगेशन लगाना है तो मैं इन दोनों वैल्यू को एक बार सेवन से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या आ जाएगा one sixty eight, ninety one और वन थर्टी फाइव। तो यहाँ नाइन्टी वन, वन थर्टी फाइव में से अगर अपन नाइन्टी वन माइनस कर दें तो क्या आ जाएगा फोर्टी फोर। वन सिक्सटी एट में से अगर वन थर्टी फाइव माइनस कर दें तो थर्टी थ्री, तो रेशियो क्या आएगा फोर रेशियो थ्री। तो एक्स और वाई के जो रेट थे उनका रेशियो कॉस्ट प्राइस का रेशियो फोर रेशियो थ्री। अब सेकंड वाली वैल्यू अगर हमें निकालनी है, इन दोनों में एलिगेशन लगाना है तो इन वैल्यूज को नाइन से मल्टीप्लाई कर दें। तो थर्टीन को नाइन से मल्टीप्लाई करा एक सौ सत्रह, आठ को नौ से मल्टीप्लाई करा सेवेंटी टू और टोटल क्या आ जाएगा नाइन्टी सेवन। तो हमारे पास क्या जाएगा नाइन्टी सेवन में से सेवेंटी टू गए तो ट्वेंटी फाइव, एक सौ सत्रह में से नाइन्टी सेवन गए तो क्या आया ट्वेंटी। तो ट्वेंटी फाइव रेशियो ट्वेंटी या फाइव रेशियो फोर। पहला रेशियो एक्स वाई का था, दूसरा रेशियो वाई जेड का है। अब वाई की दोनों जगह वैल्यू सेम बनानी है तो इसको फाइव से मल्टीप्लाई करा और दूसरे वाले को थ्री से। तो मेरे पास इनका रेशियो क्या है बीस अनुपात पंद्रह और यहाँ क्या आया पंद्रह अनुपात बारह। तो दोनों जगह वैल्यू सेम है तो एक्स वाई जेड तीनों का रेशियो क्या है ट्वेल्व फिफ्टीन सॉरी ट्वेंटी फिफ्टीन और ट्वेल्व। सबसे मेन काम हमें ये रेशियो निकालना था। अब रेशियो निकालने के बाद बड़ा ईजी है टोटल लॉस फाइंड करना। अब देखिए यहाँ लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, थोड़ा स्पेस कम है। तीनों का जो रेशियो है वो ट्वेंटी, फिफ्टीन और ट्वेल्व। पहले का लॉस ट्वेंटी फोर, ये रेट का या कॉस्ट प्राइस का रेशियो, पहले का लॉस ट्वेंटी फोर, दूसरे का लॉस थर्टीन और तीसरे का लॉस एट। तो अगर मैं चौबीस को बीस से गुना करूं चार सौ अस्सी, तेरह को अगर पंद्रह से गुना करूं वन नाइन्टी फाइव, बारह को आठ से गुना करूं नाइन्टी सिक्स, इन सब का अगर मैं टोटल कर लूं तो मेरे पास टोटल वैल्यू क्या आई five plus six eleven, carry आ गई वन, दस और नौ उन्नीस और आठ सत्ताईस, दो, चार और छः और एक सात, तो हमारे पास सेवन सेवेंटी वन आया। अपॉन में टोटल मेरे पास कितनी वैल्यू थी, चौ बीस प्लस पंद्रह प्लस बारह, तो क्या आ जाएगा फोर्टी सेवन। तो इसमें अपन फोर्टी सेवन का डिवाइड कर देंगे और सेवन सेवेंटी वन में फोर्टी सेवन का डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा सी सिक्सटीन पॉइंट फोर जीरो। चलिए डिवाइड कर लेते हैं, डिवाइड किया वन टाइम थ्री जीरो वन, ये हमारे पास आया। फिर ये चला जाएगा सिक्स बार, अब सिक्स बार चला जाएगा तो सिक्सटीन के आसपास यही ऑप्शन है सिक्सटीन पॉइंट फोर जीरो, ये हमारा आंसर आ गया। ये क्वेश्चन थोड़ा सा कैलकुलेटिव था, हम लोगों को यहाँ पर दो बार क्या करना पड़ा, एलिगेशन लगाना पड़ा। एक्स वाई का रेशियो निकाला, वाई जेड का रेशियो निकाला, तीनों का कंबाइंड रेशियो निकाला। तो ये जो रेशियो है इनके कॉस्ट प्राइस का रेशियो है, तो इस वैल्यू को इतना इतना लॉस हुआ तो इससे मल्टीप्लाई करके टोटल लॉस हमने निकाल लिया। चलिए तो क्या आ गया sixteen point four zero percent. Next question पर चलते हैं सेवेंटी टू नंबर पर। आज के पेपर में ये पहला क्वेश्चन था जो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है, बाकी सारे क्वेश्चन बड़े इजी थे। इजी तो ये भी था, बस टाइम कंज्यूमिंग। कह रहा है यदि ए ने एक्स परसेंट वार्षिक दर पर पी रुपए और बी ने वाई परसेंट वार्षिक दर पर क्यू रुपए, क्यू ग्रेटर देन पी दे रखा है, एक ही समय पर साधारण ब्याज पर उधार लिए तो कितने समय के बाद उनके ऋण की राशि बराबर हो जाएगी। हमें इनकी अमाउंट इक्वल करनी है। तो सिंपल इंटरेस्ट में अमाउंट का फॉर्मूला होता है principal plus simple interest. Simple interest का फॉर्मूला होता है P into R into T upon hundred. चलिए हमने वो टाइम मान लिया टी था, तो पहले व्यक्ति ने कितने रुपए उधार लिए, पी रुपए, प्रिंसिपल पी प्लस इसका ब्याज निकाले, पी रुपए उधार लिए किस रेट से, एक्स परसेंट से, टाइम कितना टी साल बटा में सौ, ये पहले की अमाउंट आ गई। दूसरे ने क्यू रुपए उधार लिए तो Q plus Q into rate थी वाई परसेंट, टाइम था टी बटा में सौ। अब ये दोनों अमाउंट क्वेश्चन ने दे रखा है कि इक्वल है, तो हमें समय बताना है कि कितने समय के बाद टी की वैल्यू फाइंड करनी। चलिए अब Q ग्रेटर देन P है तो Q में से P को घटाएंगे तो इसको उधर ले जाएंगे, ये Q माइनस पी बनेगा। इस वैल्यू को अगर इधर लाएंगे तो P X T by hundred minus में Q Y T by hundred, यहां से अगर T by हंड्रेड कॉमन ले लें तो क्या P X minus Q Y बराबर Q माइनस पी, तो T की वैल्यू क्या होगी, Q minus P into hundred upon में ये वैल्यू इधर बटा में आ जाएगी P X minus Q Y, ये टाइम आ जाएगा। तो अब ऐसा इससे मिलता जुलता ऑप्शन क्या है, इससे मिलता जुलता ऑप्शन है सेम यही वैल्यू लिख रखी है ऑप्शन ए में, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन ए। ये हमारे पास आंसर है। ये क्वेश्चन हमारे पास सिंपल इंटरेस्ट का था, अमाउंट बराबर करनी थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
किसी निश्चित राशि पर 15% प्रतिवर्ष चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन साल के लिए वार्षिक आधार पर संयोजित ब्याज अगर इतना है तो उसी राशि पर उसी दर से इतने समय का साधारण ब्याज हमें बताना है कि क्या होगा। चलिए, रेट हमें दे रखी है 15%। 15% को हम क्या थ्री बाई ट्वेंटी लिख सकते हैं और टाइम है तीन साल, तो हम हमारे प्रिंसिपल को 20 का क्यूब क्या 8000 लेट कर लें। हमने हमारा प्रिंसिपल लेट करा 8000। अब सबसे पहले साल मुझे इसका 15% या तीन बटा बीस मिलेगा, तो तीन बटा बीस या इसका 15% निकालूंगा 1200। दूसरे साल फिर मिलेंगे 1200, 1200 का 15% क्या 180। थर्ड ईयर फिर इसका टोटल का 15% 1200, 1200 का 15% 180, 1200 का 15% 180 और 180 का 15% क्या 27। तो तीन साल में टोटल जो ब्याज मिला, पहले साल मिले 1200, तीसरे दूसरे साल मिल गए 1380, तीसरे साल अगर अपन बात करें 12, 13, 14, 1560, 1587 रुपए, इसका टोटल करें 4167 रुपीज। अब हम ये कह रहे हैं यही है और क्वेश्चन भी कह रहे हैं कि उसे 4167 मिले, इसका मतलब हमने जो प्रिंसिपल लेट करा था वो भी 8000 रुपए सेम था। अब इसी राशि पर इतने समय का सिंपल इंटरेस्ट, तो देखिए रेट 15%, टाइम हमारे पास चार से ही चार बटा पांच साल, चौबीस बटा पांच साल, तो ऐसा ही परसेंटेज क्या होगा, रेट इनटू टाइम, तो क्या जाएगा 72%। तो हमें क्या करना होगा, प्रिंसिपल का 72% निकालना होगा, तो 8000 का 72% निकालें तो हमारे पास क्या जाएगा, आठ दूनी सोलह, सात आठ छप्पन, सत्तावन सौ साठ रुपए। हमारा आंसर क्या जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, तो five six five seven six zero rupees ये हमारे पास आ गया। कोई चाहता तो 15% से तीन साल का सी आई परसेंटेज भी निकाल सकता था। सी आई परसेंटेज के लिए या तो 331 का यूज कर लो, या 10% तक की टेबल याद है उसी की मदद से 15% के लिए बना लो, तीन साल का नेट इफेक्ट लगा दो, किसी भी तरह से कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं 74 पर। 250 का x प्लस बीस परसेंट दो सौ बीस के x परसेंट से 25% अधिक है, 25% अधिक है, 25% का मतलब एक बटा चार, इसका मतलब ये वैल्यू, पहली वैल्यू अगर 25% अधिक है तो ये 5 है तो ये कितनी होगी, 4। तो हमें क्या दे रखा है, हम क्या लिख सकते हैं, 250 fifty into x plus twenty percent अपॉन में two twenty into x percent, इसका रेशो क्या है? फाइव रेशो फोर। यहाँ से हम x की वैल्यू निकाले, परसेंटेज से परसेंटेज गया, जीरो से जीरो चला गया, पाँच से चला गया पाँच बार। तो यहाँ से मैं इसको अगर काटूं, दो से गया दो बार, ये गया ग्यारह बार। अब ग्यारह ऊपर चला जाएगा, पाँच बट्टा में आ जाएगा, तो x प्लस ट्वेंटी या पाँच को दो से गुना करा दस, ग्यारह को उधर ले गए तो क्या आ जाएगा इलेवन एक्स, तो क्या आ जाएगा टेन एक्स प्लस टू हंड्रेड बराबर इलेवन एक्स। तो यहाँ से हमारे पास x की वैल्यू क्या आ जाएगी टू हंड्रेड, x की वैल्यू क्या आ गई टू हंड्रेड। तो हमें बताना है x प्लस पचास का दस परसेंट x के पंद्रह परसेंट से कितने प्रतिशत कम है। X प्लस पचास इसका मतलब दो सौ पचास, इसका कितना परसेंट दस परसेंट, x का पंद्रह परसेंट इसका मतलब दो सौ का पंद्रह परसेंट, दो सौ पचास का दस परसेंट पच्चीस, दो सौ का पंद्रह परसेंट क्या आएगा तीस। अब x प्लस पचास का दस परसेंट x प्लस पंद्रह के x के पंद्रह परसेंट से कितने प्रतिशत कम है, ये कितना कम है फाइव, किससे कम है थर्टी से, परसेंटेज में चाहिए इंटू करा सौ परसेंट, फाइव बाई थर्टी क्या वन बाई सिक्स और वन बाई सिक्स की वैल्यू सिक्सटीन सही टू बाई थ्री परसेंट। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ये हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, पेपर का लास्ट क्वेश्चन 75 नंबर। ए रेशियो बी हमें दे रखा है, तो हमें two A plus B ratio में three A minus two B का मान बताना है। ए रेशियो बी या ए अपॉन बी बराबर थ्री अपॉन रूट फाइव, हमें वैल्यू बतानी है two A plus B upon के अंदर three A minus two B. चलिए ए की जगह हम रख सकते हैं थ्री और बी की जगह रूट फाइव, तो क्या आएगा six plus root five upon में nine minus two root five, ये हमारे पास है। अब मेरे को पता है कि जो ऑप्शन है उसमें बटा में एग्जैक्ट नंबर है, इसका मतलब इसका रेशनलाइजेशन कर दो, इसको nine plus two root five से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो। तो ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करा तो नीचे क्या बना A square minus B square, nine का स्क्वायर एट्टी वन, टू का स्क्वायर फोर, रूट फाइव का square five, four into five twenty, तो एट्टी वन माइनस ट्वेंटी अपॉन में क्या बनेगा सिक्सटी वन। अब अपॉन में सिक्सटी वन बनेगा तो ऐसा एक ही ऑप्शन है, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा डी। और आप चाहो तो पूरी टर्म को पहले सोल्व कर सकते हो। आप क्या करोगे सिक्स प्लस रूट फाइव को nine plus two root five से मल्टीप्लाई कर दोगे और पूरा आंसर निकाल लोगे। लेकिन हमें पूरा आंसर निकाल के करना क्या है, जब हमें डिवाइड में 61 वाला एक ही ऑप्शन मिल रहा है तो हम इसी से आंसर निकाल लेंगे। पर किसी को अगर ये सीखना हो कि ये कैसे मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स को नाइन से मल्टीप्लाई करा फिफ्टी फोर, सिक्स को टू रूट फाइव से मल्टीप्लाई करा ट्वेल्व रूट फाइव, फाइव को नाइन से मल्टी रूट फाइव को नाइन से मल्टीप्लाई करा नाइन रूट फाइव, और रूट फाइव को टू रूट फाइव से मल्टीप्लाई करा तो क्या आ गया दस, तो क्या आ गया fifty four plus ten sixty four.
Twelve plus nine twenty one root five upon में क्या बना सिक्सटी वन, ये हमारा आंसर आ गया। तो हम लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर निकाला डी। आंसर तो हमने पहले ही निकाल लिया था, पर किसी को मल्टीप्लाई करना देखना हो तो इसलिए मैंने इसको पूरा सोल्व कर दिया। चलिए आज के मैथ्स के हमने पूरे के पूरे 25 क्वेश्चन का एनालाइज करा। देखना आप, इसमें आपको कहीं भी कोई कंफ्यूजन रही तो आप मुझसे दोबारा से पूछ सकते हो, आप कमेंट करना, मैं आपको उसका रिप्लाई करूंगा। चलिए तो बाकी मिलते हैं फिर नए पेपर के सॉल्यूशन के साथ। तब तक पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें, अपने टारगेट को अचीव करते रहें। चलिए thank you भाई।